जय हिंद स्टूडेंट्स। कक्षा सातवीं के इतिहास विषय के प्रथम पाठ से रिलेटेड कुल पाँच वीडियो मैं आपके समक्ष प्रस्तुत कर चुका हूँ। और इन पाँच वीडियो के माध्यम से स्टूडेंट्स आप चैप्टर नंबर वन, जिसका कि नाम है मध्यकाल में भारत, उसका विस्तृत ज्ञान अब आपको हो चुका है। तो इस चैप्टर नंबर वन से कुल दस MULTIPLE CHOICE QUESTIONS मैं आपके समक्ष आज लेकर आया हूँ। तो आपको इन दस प्रश्नों का हल आज करना है। प्रत्येक प्रश्न में चार विकल्प होंगे और उसमें से कोई एक विकल्प सही होगा, तो जो विकल्प सही होगा स्टूडेंट्स आप उसे चिन्हित करेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, आपका पहला सवाल है, तेरहवीं सदी के, तेरहवीं सदी का मतलब होता है स्टूडेंट्स 1201 से लेकर के 1300 तक का जो समय है वो है ना। तेरहवीं सदी के फारसी इतिहासकार मिन्हाज सिराज ने हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया था। ऑप्शन नंबर वन में है केवल पंजाब, हरियाणा और गंगा जमुना के बीच स्थित क्षेत्र के लिए। कहने का मतलब कि आज जहां पे पंजाब है, आज जहां पे हरियाणा है और गंगा जमुना का जो दोआब वाला क्षेत्र है, माने गंगा नदी और जमुना नदी के ठीक बीच वाला जो क्षेत्र है, उस क्षेत्र को हम लोग रुहेलखंड नाम से भी जानते हैं, है ना। ये उत्तर पश्चिमी उत्तर प्रदेश है ना, उत्तर पश्चिमी उत्तर प्रदेश वाला क्षेत्र है जिसको हम लोग गंगा जमुना दोआब कहते हैं, है ना। तो कहने का मतलब यह है, आपका प्रश्न जो है उसके अनुसार कि मिन्हाज ए सिराज ने हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग क्या पंजाब, हरियाणा और गंगा जमुना के बीच स्थित क्षेत्र के लिए किया था या कि आज के संपूर्ण भारत के लिए किया था। मतलब आज का जो संपूर्ण भारत है उसमें पाकिस्तान बांग्लादेश को छोड़ दीजिएगा। और तीसरा है कि भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश के संपूर्ण भूभाग के लिए, यानी कि मिन्हाज सिराज ने आज का भारत, आज का पाकिस्तान और आज का बांग्लादेश मिलाकर जो पूरी की पूरी जमीन होती है, एक बड़ा सा जमीन का खंड होता है, है ना, संपूर्ण भारतीय उप महाद्वीप जिसको हम कह सकते हैं, तो उसके लिए इतिहास, उसके लिए हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया था या कि इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से कोई एक उत्तर सही है, आपको इसका जवाब देना है। ठीक है स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूँ कि सारे MULTIPLE CHOICE QUESTIONS आपको चैप्टर नंबर वन से ही संबंधित हैं, इसलिए चैप्टर नंबर वन को यदि आपने ठीक से पढ़ लिया है तो अच्छी बात है, यदि नहीं पढ़े हैं तो पढ़ेंगे। और साथ में मेरे द्वारा जो वीडियोस बनाए गए हैं, अब तक कुल पाँच वीडियो बनाए गए हैं, उन पाँच वीडियो को भी आप देख लेंगे तो इन सवालों के जवाब आप दे सकते हैं। तो दो विकल्प है आपके पास, या तो आप बुक को पढ़ लीजिए या तो आप वीडियो को देख लीजिए, है ना। और यदि आप दोनों काम करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, दोनों ही काम कीजिए, है ना। तो दूसरा सवाल देखिए, मानचित्र या नक्शा बनाने वाले व्यक्ति को हिंदी में मानचित्रकार कहा जाता है, अंग्रेजी में मानचित्रकार को क्या कहा जाता है? कार्टोलॉजिस्ट, मैप मेकर, कार्टोग्राफर या कि उपर्युक्त सभी। उपर्युक्त सभी का मतलब हुआ कि जो ऊपर के जो तीन हैं, कार्टोलॉजिस्ट, मैप मेकर और कार्टोग्राफर, क्या ये तीनों होगा? तो स्टूडेंट्स आपको क, ख, ग, घ यानी चार में से एक चुनना है, ठीक है। अब अगले सवाल की ओर मैं बढ़ता हूं। स्टूडेंट्स, अब अगला सवाल देखिए, प्रश्न संख्या तीन, इस्लाम धर्म का उदय किस देश में हुआ? भारत में कि चीन में कि तुर्की में कि अरब में, है ना। बहुत सीधा सा सवाल है, समझने में कोई दिक्कत नहीं है कि इस्लाम धर्म जो है, जो मुस्लिम लोग जिस धर्म को मानते हैं इस्लाम धर्म, तो उसका उदय, कहने का मतलब उस वो वो धर्म कहाँ से उसकी शुरुआत हुई, भारत से कि चीन से कि तुर्की से कि अरब से, है ना। इसमें से कोई एक सही है, उसका जवाब आपको देना है। स्टूडेंट्स, आपके समक्ष सवाल नंबर चार देखिए, कागज का आविष्कार किस देश में हुआ था? पहला ऑप्शन प्राचीन चीन में, दूसरा फारस देश में, तीसरा भारत में और चौथा तुर्की में। आपके समक्ष जो कागज है, हम हम आप जिस कागज पे लिखते हैं, जिस कागज पर किताबें छपी हुई हैं, ये सारे के सारे कागज जिसको अंग्रेजी में पेपर बोलते हैं, उसका आविष्कार किस देश में हुआ था? प्राचीन चीन में कि फारस देश में कि भारत में कि तुर्की में, ठीक है। स्टूडेंट्स, मैं पुनः आप लोगों को बता दूँ कि ये सारे सवाल जो हैं आपको चैप्टर नंबर वन में ही में हैं, है ना, चैप्टर चैप्टर नंबर वन से संबंधित हैं। तो प्रश्न संख्या पांच देखिए, सनातन धर्म में उत्पन्न किन्हीं दो पंथों के नाम हैं। सनातन धर्म जिसको हिंदू धर्म भी बोला जा सकता है, तो सनातन धर्म में उत्पन्न किन्हीं दो पंथों के नाम क्या हैं? हनफी और सफई, दूसरा श्वेतांबर और दिगंबर, तीसरा शैव और वैष्णव, चौथा कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट।
तो इसमें से आपको चुनना है कोई एक, ठीक है? और सही जवाब चुनने से पहले आप किताब ज़रूर पढ़िएगा। स्टूडेंट्स, आपके समक्ष सवाल नंबर छः है, अरबों के, माने अरब निवासियों के, अरब के रहने वाले जो हैं वो अरब, अरबी कहलाते हैं ना। अरबों के सिंध विजय, सिंध स्टूडेंट्स भारत का एक हिस्सा जो कि अभी पाकिस्तान में है, उसको हम लोग सिंध कहते हैं। तो अरबों के सिंध विजय की जानकारी किस पुस्तक के माध्यम से मिलती है? स्टूडेंट्स, अरब वालों ने सिंध को जीत लिया था, सिंध को जीत लिया था, इसलिए सिंध विजय लिखा हुआ है। तो अरब देश वालों ने सिंध को जो जीत लिया था, तो उस, उसे जीते जाने की जो जानकारी है वो किस पुस्तक के माध्यम से हमें मिलती है? तो चार पुस्तकों का नाम लिखा हुआ है, मसनवी, चचनामा, तहकीक हिंद और ताजुल मासिर। तो इसमें से कोई एक सही है, उसका जवाब आपको देना है, ठीक है। स्टूडेंट्स, आपके समक्ष सवाल नंबर सात देखिए, कश्मीर के संबंध में यह कथन कि अगर धरती पर कहीं स्वर्ग है तो यही है, यही है, यही है, है ना। धरती पर यदि कहीं स्वर्ग है तो यही है, यही है, यही है। ये कश्मीर के बारे में किसी ने कहा है, है ना। तो किसने कहा है? अमीर खुसरो ने कहा है, अल इदरीसी ने कहा है, अल बैरूनी ने कहा है कि जियाउद्दीन बर्नी ने कहा है। तो जिसने भी कहा है वो आपको समझना है और उसका उत्तर आपको देना है, ठीक है। स्टूडेंट्स, अब आपके समक्ष सवाल नंबर आठ है, इस्लाम में प्रथम खलीफा कौन हुए? अबू बकर, अमीर खुसरो, अल बरूनी की निजामुद्दीन औलिया। तो सबसे पहले तो आपको जानना होगा कि खलीफा किसको कहते हैं, है ना। आपको मालूम होना चाहिए कि पैगंबर साहब जो हुए तो इस्लामी जगत की जो बागडोर्स उनके बाद, यानी कि पैगंबर के बाद जो, जो संभाले, जो धार्मिक नेता के द्वारा संभाला गया है ना, पैगंबर के पश्चात, है ना, तो उसको कहा गया खलीफा, है ना। तो उसमें पहले खलीफा कौन हुए, है ना। तो ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, इसका जवाब सबको आना चाहिए। यदि आपको नहीं आएगा तो फिर से एक बार पाठ्य पुस्तक पढ़िएगा आप लोग, है ना, और उसका जवाब ढूंढिएगा।
स्टूडेंट्स, अब आपके समक्ष सवाल नंबर नौ है, मध्य युग में इनमें से कौन सी फ़सलें विदेशियों के द्वारा भारत लाई गई? तो इसमें कुछ ग्रुप बने हुए हैं, क, ख, ग ग करके। तो क में है धान, आम और इमली, ख में है चना, सरसों और तीसी, ग में है नारियल, गन्ना और खजूर, और घ में है आलू, मकई, मिर्च, चाय और कॉफ़ी। स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूँ कि आज भारत में आप जितनी फ़सलें देख रहे हैं, जिन जिन चीज़ों की हम खेती कर रहे हैं, उनमें से बहुत सारी ऐसी फ़सलें हैं जो भारत में थी ही नहीं, वो विदेशियों के द्वारा भारत लाई गई। और आज उसके उत्पादन में भारत काफ़ी आगे भी बढ़ गया है है ना? तो तो इसमें आपको ढूंढना है, ये चीज़ें भी आपको चैप्टर नंबर वन में आपको आपकी जो टेक्स्ट बुक है उसके पाठ नंबर एक में मिल जाएगी। आप ध्यान से पढ़े होंगे तो अभी इसका जवाब दे पाएँगे, यदि ध्यान से नहीं पढ़े होंगे तो एक बार फिर से पढ़िएगा, ठीक है? तो इसमें से कौन सी फ़सलें जो हैं विदेशियों के द्वारा भारत लाई गई, मतलब भारत भूमि में वो ये चीजें नहीं पैदा होती थी, उसको बाद में विदेशियों के द्वारा भारत लाया गया, ठीक है? स्टूडेंट्स, आपके समक्ष सवाल नंबर दस, जो कि इस सीरीज का अंतिम सवाल है, है ना? सवाल नंबर दस में है कि इनमें से कौन सी लिपि में उर्दू भाषा लिखी जाती है? उर्दू भाषा जो है बच्चों, याद रखिएगा कि उर्दू भाषा विदेशी भाषा नहीं है, उर्दू भाषा इसी देश में पनपी है, है ना? अरबी भाषा और फार, फारसी भाषा ये विदेशी भाषाएँ हैं, लेकिन उर्दू जो है वो हमारे देश की भाषा है। और दुनिया में सबसे ज़्यादा उर्दू बोलने वाले जो लोग हैं वो भारत में हैं, यहाँ तक कि पाकिस्तान से भी ज़्यादा। याद रखिएगा स्टूडेंट्स, पाकिस्तान में तो पंजाबी बोलने वाले लोग ज़्यादा हैं और सिंधी बोलने वाले लोग ज़्यादा हैं, उर्दू ज़्यादा बोलने वाले लोग तो हमारे उत्तर प्रदेश में हैं, बिहार के कुछ क्षेत्रों में हैं, दिल्ली के आसपास हैं, हरियाणा में हैं, राजस्थान में हैं। बात को समझिएगा, है ना? तो उर्दू विदेशी भाषा नहीं है, ये स्वदेशी भाषा हमारे देश की भाषा है, है ना? अरबी भाषा, फारसी भाषा और संस्कृत भाषा के शब्दों के सम्मिश्रण से एक भाषा बनी जिसको नाम दिया गया उर्दू, है ना? और उर्दू का जो व्याकरण है स्टूडेंट्स, वो हिंदी के ही समान है। उर्दू जब हम सुनते हैं, भले लिखना ना आता हो, यदि हम सुनते हैं तो हमें लगता है कि ये तो अपनी भाषा है, है ना? ये लगता है कि ये तो हम बोलते हैं, जो हम बोलते हैं वही तो है उर्दू, है ना? तो हिंदी और उर्दू में कोई दूरी नहीं है स्टूडेंट्स, दोनों लगभग लगभग एक ही है। देवनागरी में लिखा गया और संस्कृत के ज़्यादा शब्दों को लिए गए, तत्सम शब्दों को लिया गया तो वो हिंदी हो गया, है ना? और तद्भव शब्दों को लिया गया, हिंदी के जो तद्भव शब्द हैं उनको ले लिया गया और थोड़ा शब्द भंडार जो है अरबी और फारसी का ज़्यादा ले लिया गया तो वो हो गया उर्दू, है ना? लेकिन मिला जुला कर स्टूडेंट्स ये दोनों भाषा जो है वो हिंदुस्तानी भाषा है, हिंदवी भाषा है है ना? और स्टूडेंट्स एक बात मैं आपको जरूर कहूँगा कि भाषा के प्रति सम्मान प्रत्येक मनुष्य में होनी चाहिए, चाहे वो कोई भी भाषा क्यों ना हो। कभी भी किसी भी भाषा के प्रति जो है असम्मानजनक कोई बात नहीं बोलना चाहिए। हमें प्रत्येक भाषा को सीखने का प्रयास करना चाहिए, अपने पड़ोसियों की भाषा जरूर समझने की कोशिश करनी चाहिए, है ना? जैसे हम लोग स्टूडेंट्स झारखंड में रहते हैं, झारखंड में भी हम लोग जैसे कि दक्षिणी झारखंड क्षेत्र में रहते हैं, पश्चिमी सिंहभूम में रहते हैं, तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हम लोगों को हो भाषा जरूर सीखना चाहिए, है ना? और ये यहाँ की स्थानीय भाषा है, हो भाषा है, संथाली भाषा भी यहाँ कुछ क्षेत्रों में चलती है, उड़िया भाषा है। तो भाषा के प्रति स्टूडेंट्स सम्मान का होना बहुत जरूरी है। प्रश्न बताते बताते मैं भाषा के महत्व को बताने लगा स्टूडेंट्स। और वैसे लोग जो कि भाषा के महत्व को नहीं समझते, वही लोग किसी भाषा को घृणा की दृष्टि से देख सकते हैं, है ना? हम लोग ऐसा कभी नहीं सोच सकते हैं। शिक्षक समुदाय तो हमेशा चाहता है कि अधिक से अधिक भाषा लोग सीखें, है ना? और मेरा तो व्यक्तिगत प्रयास यही होता है कि मैं कोशिश करता हूं कि स्टूडेंट्स जो हैं वो अधिक से अधिक भाषा पर अपना पकड़ मजबूत रखें, है ना? तो स्टूडेंट्स उर्दू भाषा भी सीखना चाहिए और उसको भी जानने का प्रयास करना चाहिए। अभी वर्तमान में आपको सिर्फ एक सवाल पूछा जा रहा है कि उर्दू भाषा किस लिपि में लिखी जाती है। तो यहाँ चार लिपियों का नाम दिया हुआ है स्टूडेंट्स, देवनागरी लिपि, नस्तलिक लिपि, गुरुमुखी लिपि और ब्राह्मी लिपि, है ना? तो इसका डिटेल्स मैं अभी नहीं बताऊंगा, आपको इसका उत्तर खुद ढूंढना है, है ना स्टूडेंट्स? स्टूडेंट्स अब एक बार आगे मैं बता दूं आप लोगों को कि जो 10 सवाल हमने दिए सब में चार चार ऑप्शन दिए हुए हैं और आपको लग रहा होगा कि इसका उत्तर कौन सा सही होगा। तो इस संदर्भ में मैं आपको एक क्लू दे देता हूँ, जान लीजिए कि प्रत्येक प्रश्न के सामने देखिएगा एक वृक्ष बना हुआ है, एक पेड़ बना हुआ है, एक ट्री बना हुआ है, है ना, और उस पेड़ में कुछ फल लटके हुए हैं। तो देखिएगा फलों की संख्या किसी में एक है, किसी में दो है, किसी में तीन है, किसी में चार है। तो जिसमें एक फल लटका हुआ है, है ना, एक फल है यदि पेड़ में, तो समझिए कि उसका उत्तर होगा एक। यदि दो फल लटके हुए हैं तो दो, और तीन है तो तीन, और यदि चार चार फल लटके हुए हैं तो उस सवाल का उत्तर होगा चार। समझ गए स्टूडेंट्स? तो ठीक है स्टूडेंट्स, और इससे आगे मैं प्रयास करूंगा कि आप लोगों को लघु उत्तरीय प्रश्न और उसके बाद जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, लॉन्ग आंसर टाइप जो क्वेश्चंस हैं, उसका भी हल आपको मैं उपलब्ध कराऊंगा। आप लोग ध्यान से पढ़ते रहिए, समझते रहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, जय हिंद स्टूडेंट्स।